नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रांची का तिरिल आश्रम बनेगा पर्यटन व शोध का केंद्र, मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गांधी जयंती के अवसर पर महात्मा गांधी से जुड़े रांची के धुरवा में तिरिल स्थित सर्वोदय आश्रम को आरक्षित और विकसित करने पर बल दिया है। उन्होंने कहा है कि तिरिल आश्रम में संचालित छोटा नागपुर खादी ग्रामोद्योग संस्थान को महात्मा गांधी के सपने के अनुरूप ढाला जाएगा। इसे कुटीर उद्योग के क्रियाकलापों का हब बनाया जाएगा। इतना ही नहीं, आश्रम को संरक्षित कर पर्यटन और शोध केंद्र के रूप में विकसित करने का भी कार्य होगा। इससे रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि उत्तरी झारखंड और दक्षिणी बिहार के ऊपर कम दबाव का क्षेत्र धीरे धीरे कमजोर पड़ रहा है। इस कारण अब बारिश से राहत मिलेगी। झारखंड के विभिन्न हिस्सों में मेघ गर्जन होगा। हल्के से मध्य दर्ज की बारिश के साथ वज्रपात की आशंका है। वहीं तेज हवा भी चल सकती है। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में मानसून खत्म हो गया है। मौसम विभाग 1 जून से 30 सितंबर तक ही मानसून की अवधि मानता है। हालांकि इसके बाद भी मानसून की गतिविधियां 15 अक्टूबर तक जारी रहती है। 6 अक्टूबर से उत्तर भारत से इसके वापस होने का पूर्वानुमान है। सहायक पुलिसकर्मियों से मंत्री रामेश्वर ने की बात। राज्य के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव सहायक पुलिसकर्मियों की मांगों पर विचार करने का भरोसा दिया है। उन्होंने उनकी मांग सरकार तक पहुंचाने की बात भी कही है। बता दें, शनिवार को मोराबादी मैदान में गांधी जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण के बाद वह आंदोलनरत पुलिसकर्मियों के पास पहुंचे। विगत पाँच दिनों से आंदोलनरत सहायक पुलिसकर्मियों को गत दिवस महात्मा गांधी प्रतिमा स्थल से हटा दिया गया था। गांधी जी प्रतिमा के समक्ष पहुंचने वाले वीआईपी मूवमेंट एवं सुरक्षा कारणों से उन्हें हटाया गया था। हाई सिक्योरिटी जोन में होगी रांची स्मार्ट सिटी। रांची शहर को एजुकेशन हब एवं मेडिकल हब के रूप में विकसित करना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए रांची स्मार्ट सिटी में शैक्षणिक संस्थान एवं मेडिकल सेक्टर को विकसित करने की प्राथमिकता दी गई है। बता दें, रांची शैक्षणिक राजधानी के रूप में विकसित हो, इसके लिए रांची स्मार्ट सिटी के अंदर 21% भूमि शैक्षणिक संस्थानों के लिए रखी गई है। साथ ही अभी हाल में ही लॉन्च की गई नई उद्योग नीति के तहत मेडिकल सेक्टर के निर्माण को ध्यान में रखते हुए आकर्षक नीति बनाई गई है। प्रोफेशनल फॉर प्रोग्रेस यात्रा में शामिल हुए मंत्री उरांव। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती पर राज्य के खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव के साथ झारखंड प्रदेश प्रोफेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष आदित्य विक्रम जायसवाल, वरिष्ठ कांग्रेस नेता आलोक कुमार दुबे, लाल किशोरनाथ शाहदेव, डॉक्टर राजेश गुप्ता छोटू ने लालपुर चौक के निकट स्थित बापू कुटीर में गांधी जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर बापू को नमन किया। झारखंड प्रदेश प्रोफेशनल कांग्रेस की ओर से गांधी जयंती के मौके पर प्रोफेशनल फॉर प्रोग्रेस यात्रा का आयोजन किया गया।
बता दें, प्रोफेशनल फॉर प्रोग्रेस यात्रा के तहत लालपुर चौक के जायसवाल परिवार परिसर स्थित बापू कुटीर से मोराबादी स्थित बापू कुटीर तक यात्रा निकाली गई, जिसमें वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने उस ऐतिहासिक कार्य के साथ तस्वीर भी खिंचवाई, जिस पर बैठकर गांधी जी ने रांची से रामगढ़ तक यात्रा की थी। झारखंड के तीन लाख परिवार जल्द आयुष्मान योजना में होंगे शामिल। झारखंड के तीन लाख परिवार को जल्द ही आयुष्मान योजना के तहत शामिल किया जाएगा। फिलहाल संतावन लाख परिवारों को राज्य में इस योजना का लाभ मिल रहा है। इसके अलावा सरकार एक प्रोजेक्ट भी तैयार कर रही है, जिसमें अभी जिन बीमारियों का इलाज आयुष्मान के तहत नहीं हो पा रहा है, उन्हें भी उसमें शामिल किया जाएगा। यह बातें झारखंड के विकास आयुक्त एवं स्वास्थ्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने कही। वह रांची के एक निजी होटल में Jharkhand Bihar association of plastic surgeon द्वारा आयोजित दो दिवसीय कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि बोल रहे थे। गिरिडीह से पचहत्तर केजी चांदी बरामद। वाहन चेकिंग के दौरान शनिवार को एक स्विफ्ट डिजायर कार से पचहत्तर किलो चांदी बरामद की गई है। बता दें, इस सिलसिले में तीन लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। यह जानकारी एसडीपीओ अनिल सिंह ने संवाददाता सम्मेलन कर दी है। उन्होंने बताया कि मुफस्सिल थाने की पुलिस वाहन जांच कर रही थी। इस दौरान उक्त स्विफ्ट डिजायर कार को जांच के लिए रोका गया। कार में तीन लोग सवार बैठे थे। कार की तलाशी लेने पर छुपा कर रखे गए चांदी के तिहत्तर पीस बरामद किए गए। इनका वजन पचहत्तर किलोग्राम है। दुर्गा पूजा के आयोजन पर रांची जिला प्रशासन की बैठक कल। रांची में दुर्गा पूजा के आयोजन को लेकर जिला प्रशासन ने 4 अक्टूबर को बैठक बुलाई है। बैठक की अध्यक्षता अपर जिला दंडाधिकारी करेंगे। सोमवार को दोपहर दो बजे से बैठक शुरू होगी। इसमें सभी पूजा कमेटियों, रावण दहन आयोजन समितियों के प्रतिनिधियों को बुलाया गया है। बैठक में कोरोना गाइडलाइन के आलोक में आयोजन पर चर्चा की जाएगी। मानसिक स्वास्थ्य सप्ताह चार से दस अक्टूबर तक। राज्य भर में चार अक्टूबर से मानसिक स्वास्थ्य सप्ताह का आयोजन किया जाएगा। यह आयोजन दस अक्टूबर तक मानसिक स्वास्थ्य दिवस तक चलेगा। इसके तहत राज्य के सभी जिलों में मानसिक रोगियों के स्वास्थ्य की जांच एवं उपचार को लेकर शिविर लगाए जाएंगे, जिसमें मनोचिकित्सक जिला में जाकर मरीजों के स्वास्थ्य की जांच करेंगे। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने इस बाबत निर्देश जारी कर दिए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या सतासी है। वहीं भारत में तेईस हज़ार एक सौ उनचालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख चौंसठ हज़ार छः सौ इकतीस है।
झारखंड में एक्टिव केस रांची उनचास, पूर्वी सिंहभूम आठ, हजारीबाग जीरो, बोकारो चार, धनबाद तीन, रामगढ़ जीरो, पश्चिमी सिंहभूम एक, कोडरमा जीरो, पलामू जीरो, देवघर एक, गुमला जीरो, गिरिडीह एक, लातेहार जीरो, खूंटी चार, सरायकेला खरसावां तीन, सिमडेगा जीरो, गढ़वा जीरो, लोहरदगा दो, चतरा चार, गोड्डा जीरो, जामताड़ा सात, साहेबगंज जीरो, dumka zero, Pakur में जीरो मरीज एक्टिव हैं। तीरंदाजी और हॉकी की प्रतिभाओं को उभारने का होगा हर संभव प्रयास, अर्जुन मुंडा। झारखंड में तीरंदाजी और हॉकी की अपार संभावनाएं हैं। इन खेलों की प्रतिभाओं को उभारने का हर संभव प्रयास हो रहा है। इन खेलों में थोड़ा सा पुश बैक मिले तो प्रतिभाएं राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बेहतर प्रदर्शन कर सकती है। यह बातें भारतीय तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष तथा केंद्रीय अर्जुन मुंडा ने चालीसवीं एनटीपीसी सीनियर राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप का उद्घाटन करते हुए कही। ब्लैक फंगस की संदिग्ध महिला का मौत, एक मरीज भर्ती। रिम्स में शनिवार को एक ब्लैक फंगस की संदिग्ध महिला की मौत हो गई। बता दें, महिला का इलाज ब्लैक फंगस संक्रमित मानकर ही किया जा रहा था। महिला 29 सितंबर को रिम्स में भर्ती हुई थी। 2 अक्टूबर को सुबह महिला की मौत हो गई। बता दें, रिम्स के जनसंपर्क पदाधिकारी डॉक्टर डी के सिंह ने बताया कि महिला की स्थिति पहले से गंभीर बनी हुई थी, वह आईसीयू सपोर्ट पर थी। बता दें कि अब रिम्स में ब्लैक फंगस के एक ही मरीज भर्ती है। प्रारंभिक शिक्षकों की सेवा संपुष्टि में देरी। झारखंड प्रगतिशील शिक्षक संघ ने प्रारंभिक शिक्षकों की सेवा संपुष्टि नहीं होने पर नाराजगी जताई है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक की ओर से 5 सितंबर तक सभी जिलों में प्रारंभिक शिक्षकों की सेवा संपुष्टि का समय निर्धारित किया गया था, लेकिन अंतिम तिथि से एक महीना बीत जाने के बाद भी अधिकांश जिलों में यह कार्य लटका हुआ है और कई ऐसे प्रखंड हैं जहां शिक्षकों की फाइल धूल फाँक रही है। बता दें, राज्य के अधिकांश जिलों में पिछले तीस वर्षों से प्रारंभिक शिक्षकों का ससमय व सामूहिक सेवा संपुष्टि नहीं हो पाई है। देवघर से सात साइबर अपराधी गिरफ्तार। दो अक्टूबर साइबर अपराध संबंधी गतिविधियों में कथित तौर पर संलिप्त रहने को लेकर सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बता दें, पुलिस ने शनिवार को यह जानकारी दी। पुलिस उपाधीक्षक सुमित प्रसाद ने संवाददाताओं को बताया कि आरोपियों के पास से तेरह मोबाइल फोन, उन्नीस सिम कार्ड और पाँच एटीएम कार्ड, विभिन्न बैंकों की पासबुक और एक चेकबुक जब्त की गई है। झारखंड के जेलों में अब अंदर जाने वाले हर व्यक्ति की स्कैनिंग। राज्य के अलग अलग जेलों में बंद अपराधी अभी भी बाहरी दुनिया के संपर्क में हैं और आपराधिक घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। इस पर लगाम लगाने के लिए झारखंड के सभी जेलों में अब अंदर जाने वाले हर व्यक्ति और लगेज की स्कैनिंग की जाएगी। स्कैनिंग से जेल में तैनात सिपाही, कर्मचारी और अधिकारी को छूट नहीं मिलेगी। बता दें, इसका निर्देश जेल आईजी मनोज सिंह ने सभी जेल के अधीक्षक को दिया है।
हजारीबाग जिला परिवहन कार्यालय में वाहनों की कागजात की वैधता 31 अक्टूबर तक। झारखंड के हजारीबाग जिला परिवहन कार्यालय में ड्राइविंग लाइसेंस का रिन्यूअल, गाड़ियों के परमिट, फिटनेस, रजिस्ट्रेशन सहित इससे जुड़े आवेदनों की वैधता 30 सितंबर से बढ़ाकर 31 अक्टूबर तक कर दी गई है। आवेदकों को अपने फेल ड्राइविंग लाइसेंस एवं वाहनों से जुड़े कागजात के रिन्यूअल के लिए 31 अक्टूबर तक कोई अतिरिक्त चार्ज नहीं देना होगा। आपको बता दें कि कोरोना काल में सेवाएं प्रभावित होने की वजह से पहले भी कई आवेदकों को राहत दी गई है। यूटीएस मोबाइल ऐप से ऑनलाइन बुक करें अनारक्षित टिकट। भारतीय रेल यात्रियों की मदद के लिए नई पहल कर रही है। इससे लोगों को ऑनलाइन टिकट बनाने में आसानी होगी, साथ ही इससे किराए में पाँच फीसद की छूट भी मिलेगी। मालूम हो कि कोविड नाइन्टीन का दौर आया तो रेलवे ने अनारक्षित टिकट के लिए भी ऑनलाइन बुक की व्यवस्था शुरू कर दी है। अब यूटीएस मोबाइल ऐप के जरिए टिकट बुक करने के लिए आप सबसे पहले इस ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करें। इसके बाद आपको इसके साथ अपना मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब आप यहां पर अपनी आईडी बनाकर टिकट बुक कर सकते हैं। पानी की शुद्धता बताने वाला रथ रांची से रवाना। जल की गुणवत्ता की निगरानी के लिए शनिवार को रांची समाहरणालय से स्वच्छता रथ रवाना किया गया। उप विकास आयुक्त विशाल सागर और कार्यपालक अभियंता शशि शेखर सिंह ने संयुक्त रूप से हरी झंडी दिखाकर रथ को रवाना किया। बता दें, जागरूकता रथ जिले के सभी प्रखंडों में जाकर शुद्ध पेयजल के रख रखाव एवं दूषित पेयजल से होने वाली बीमारियों के बारे में लोगों को जागरूक करेगा। स्वच्छता रथ में फील्ड टेस्ट किट रखा गया है, जिससे संबंधित ग्राम में जलसहिया द्वारा फ्लोराइड, नाइट्रेट, आयरन एवं पीएच आदि की जांच कर ग्रामीणों को जानकारी दी जाएगी। पुरानी पेंशन देने में भेदभाव का विरोध, शिक्षक संघ। झारखंड प्रदेश प्राथमिक शिक्षकों की बैठक डीईओ कार्यालय परिसर में शनिवार को हुई। शिक्षकों ने एक स्वर में कहा कि पुरानी पेंशन व शिक्षकों की विभिन्न मांगों को लेकर सरकार को गंभीर होना होगा। पुरानी पेंशन को लेकर भेदभाव किया जा रहा है, जिसका विरोध किया जाएगा। प्रदेश अध्यक्ष शैलेंद्र कुमार सुमन ने कहा कि 2000 में एक ही विज्ञापन से नियुक्त हुए अधिकांश लोगों को पेंशन प्राप्त होता है, लेकिन कुछ लोगों को इस सुविधा से वंचित कर दिया गया है। मेडिकल कॉलेजों में प्रोफेसर के एक सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती। स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के पाँच मेडिकल कॉलेजों में प्रोफेसर व एसोसिएट प्रोफेसर के रिक्त एक सौ उनहत्तर पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी है। चिकित्सा शिक्षकों की ये सभी नियुक्ति संविदा के आधार पर की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग के अपर सचिव आलोक त्रिवेदी ने शनिवार को इस बाबत विज्ञप्ति जारी कर दी है। इसके तहत धनबाद, जमशेदपुर, दुमका, पलामू और हजारीबाग स्थित मेडिकल कॉलेजों के तेईस विभागों में प्रोफेसर के छियासी एवं एसोसिएट प्रोफेसर के तिरासी रिक्त पदों पर नियुक्ति की जाएगी।
दक्षिण पूर्व रेलवे की जीएम पहुंची रांची। दक्षिण पूर्व रेलवे की जीएम अर्चना जोशी शनिवार को रांची दौरे पर पहुंची। जीएम बनने के बाद पहली बार अर्चना जोशी रांची रेल मंडल के दौरे पर पहुंची है। पूरे दिन के कार्यक्रम में जोशी रांची स्टेशन का जायजा लेंगी। यहां वह यात्री सुविधाओं के साथ साथ रांची स्टेशन के डेवलपमेंट पर रांची रेल मंडल के पदाधिकारियों के साथ चर्चा करेंगी। इस दौरान रांची रेलवे स्टेशन पर बने false ceiling, foot overbridge, platform, parking और अन्य कार्यों का जायजा लेंगी। गढ़वा में चार अक्टूबर को कबड्डी खिलाड़ियों के लिए ट्रायल। ग्यारहवीं राज्य स्तरीय सब जूनियर कबड्डी बालक और बालिका वर्ग की प्रतियोगिता के लिए ट्रायल प्रतियोगिता चार अक्टूबर को होगा। उक्त प्रतियोगिता में चयनित खिलाड़ी अगले नौ से ग्यारह अक्टूबर तक गिरिडीह में आयोजित प्रतियोगिता में भाग लेंगे। बता दें, इसकी जानकारी देते हुए कबड्डी संघ के सचिव अजय कुमार गुप्ता ने बताया कि प्रतियोगिता में शामिल होने वाले जिले के बालक व बालिका वर्ग की टीम के चयन के लिए चार अक्टूबर को अपराह्न दो बजे से श्री बंशीधर नगर के डीटीएम कॉलेज अधौरा में ट्रायल रखा गया है। इसमें उम्र सीमा 16 वर्ष व वजन 55 किलोग्राम से कम है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दें। Thank you.